तो दोस्तों देखिए, ये कोई एलोवेरा की जेल नहीं है, ये मैंने ओनियन में एक चीज़ ऐड करके जेल बनाई है जो बालों के लिए बहुत अच्छी होती है। तो वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा।
Hello friends, welcome back to my channel. मेरा नाम है सुनीता। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूं कि किस तरह से घर पे आप जो है प्याज के साथ जेल को या फिर सीरम को बनाकर तैयार कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, जो प्याज का रस होता है वो हमारे बालों की हेयर ग्रोथ के लिए बहुत अच्छे से काम करता है। तो दोस्तों जो प्याज होता है उसमें एंटी डैंड्रफ प्रॉपर्टीज होती है, सल्फर होता है। अगर हम प्याज के रस को अपने स्काल्प के ऊपर मसाज करते हैं तो हमारा ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा हो जाता है, जिसके कारण हमारे नए बाल उगने शुरू हो जाते हैं। और अगर आपके बालों में हेयर फॉल हो रहा है तो भी बंद हो जाता है। अगर आपके बाल उम्र से पहले व्हाइट हो रहे हैं तो भी ठीक हो जाते हैं। तो दोस्तों इस जेल को किस तरह से बनाना है और किस तरह से अप्लाई करना है सारा मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ आगे, तो प्लीज वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो दोस्तों आपने अभी देखा होगा मार्केट में जो प्याज के बहुत सारे शैम्पू और बहुत सारे जो है ऑयल आना शुरू हो गया है, क्योंकि ये बहुत अच्छे से वर्क करता है। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहती
तो दोस्तों कोई भी ऐसी रेमडी नहीं है जिसको एक ही बार यूज़ करने से आपके बाल काले हो जाएंगे, लंबे हो जाएंगे। तो उसमें टाइम लगता है। आप उस रेमडी को यूज़ कीजिए, एक से दो बार यूज़ करने से आपको उसका रिज़ल्ट मिलना शुरू हो जाएगा, तो आप उसको कंटिन्यूस कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले एक और बात करनी थी आपसे कि मैंने जो अपना है लास्ट वीडियो अपलोड किया था कि किस तरह से आप जो है प्याज से ऑयल को बना सकते हैं। तो दोस्तों आपने उस वीडियो को बहुत ज़्यादा प्यार किया है, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट आए हैं, तो thanks a lot. दोस्तों कुछ ऐसे दोस्त हैं जिन्हें लगता है कि वो फेक है, क्योंकि वहां पे मैंने अपनी पिक्चर शेयर की थी जब मेरे बाल चले गए। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपसे ये बात शेयर कर रही हूँ कि वो जो मेरी पिक्चर थी वो मेरी थ्री इयर्स पहले की पिक्चर थी जब मेरे बाल जो है चले गए थे। तब मैं यूट्यूबर नहीं थी, मेरा चैनल नहीं था, मुझे नहीं पता था कि मैं ये सारी चीजें आप लोगों के साथ इस तरह से शेयर करूंगी।
तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोग के साथ अपनी पिक्चर शेयर कर रही हूँ। जो मेरे पास पिक्चर पड़ी थी वो सारी शेयर कर रही हूँ, आप खुद देख लीजिएगा। तो इसके बाद मैं कुछ भी नहीं कहूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये यहाँ पे मेरे इस तरह से बाल चले गए थे और फिर धीरे-धीरे आना शुरू हो गए हैं। कभी भी एक बार में मेरे बाल नहीं आए हैं। सिक्स मंथ मैंने डाइट को फॉलो किया है, इस रेमडी को फॉलो किया है, तभी मेरे बाल आए हैं। एक ही बार में बाल नहीं आते हैं। तो चलिए अब इसके बाद आज की रेमडी को बनाना शुरू कर लेते हैं, जो कि है ओनियन से जेल, और किस तरह से काम करता है, किस तरह से अप्लाई करना है, सारा मैं बताऊंगी। तो आपको लेना है सबसे पहले दो ओनियन और उसको कर लेना है ग्रेट। ग्रेट करने के बाद आपको इसका जूस निकाल लेना है। तो आप इस तरह का कॉटन का कोई कपड़ा ले लीजिए, उसमें सारा ये ओनियन डालकर इसका जूस को आपको निकाल लेना है। तो फ्रेंड ये जो ओनियन जेल है ना, ये बहुत अच्छे से वर्क करता है।
ख़ास करके जो जेंट्स होते हैं उनके पास टाइम नहीं होता कि वो अपने सिर के ऊपर पैक या ऑयल लगा सके, तो ये बेस्ट है। इससे कईयों को प्रॉब्लम होती है ऑयल से या फिर प्याज के पैक से कि उनको स्मेल आती है, तो ये बेस्ट है, इससे बिल्कुल भी स्मेल नहीं आती है। तो इसके बाद आपको लेना है फ्लैक्स सीड। यहाँ पे मैंने मेजरमेंट वाला कप लिया है, 125 ml का है। तो यहाँ पे मैंने फ्लैक्स सीड लिया है। फ्लैक्स सीड में ओमेगा थ्री होता है जो बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पे आपको लेने हैं पाँच कप पानी के। जिस मेजरमेंट से मैंने लिया है फ्लैक्स सीड उसी कप से मैंने पानी लिए हैं और इसको आपको हाई फ्लेम पर पाँच से छः मिनट तक बॉयल करना है। आपको इसका दिख जाएगा जब जेल आएगा। तो थोड़ा सा पतला ही जेल हम रखेंगे क्योंकि जब ये ठंडा हो जाएगा तो बहुत गाढ़ा ये जेल बन जाता है। तो दोस्तों इस जेल को अभी यूज़ किस तरह से करना है वो मैं आप लोग के साथ शेयर कर देती हूँ। तो पहले तो इस जेल को आप सिर्फ सात दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और फ्रीज़र में एक मंथ के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। तो इसको बेस्ट है यूज़ करना किड्स के लिए, क्योंकि किड्स पैक नहीं लगाते हैं तो उनके लिए बेस्ट है। दूसरा उनके लिए बेस्ट है जिनको प्याज से स्मेल आती है, वो नहीं लगा सकते, तो इस जेल को वो यूज़ कर सकते हैं। तीसरा ये है कि इस जेल को जहाँ पर आपके बाल गए हैं, यहाँ के पर आपके बाल पतले हैं, वहाँ पे आप इसको रूट्स पे रोज़ रात को यूज़ कर सकते हैं। और इसको आप वैसे भी अच्छी तरह से रूट्स पे अप्लाई करके रात में सो जाएं, सुबह अपने सिर को वॉश कर सकते हैं तो आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे, शाइनिंग आएगी, लंबे होंगे, डेंड्रफ भी चली जाएगी। और साथ ही साथ अगर जो आपके बालों में वाइट हो रहे हैं उम्र से पहले वो ठीक हो जाएंगे। मैं ये नहीं कहती कि जिनके बाल ऑलरेडी वाइट हो चुके हैं, डाई को यूज़ कर रहे हैं, इसको लगाते ही आपके जो बाल हैं वो काले हो जाएंगे। तो हर रेमडी में टाइम लगता है, तो इसलिए आप किसी भी रेमडी को एक ही बार यूज़ करने से आपको उसका रिज़ल्ट नहीं मिल सकता। तो पाँच मिनट के बाद आप देखोगे ये जेल की तरह दिखना शुरू हो जाएगा। तो इसके बाद इस गैस का फ्लेम बंद कर दे, इसको ठंडा होने दे। ठंडा होने के बाद ये बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ओनियन का जूस लिया है। अभी इसमें मैं दो टेबलस्पून कोकोनट ऑयल के और वन टेबलस्पून डालूंगी कास्टर ऑयल का, जिसे अरंडी का ऑयल कहते हैं। दो टेबलस्पून यहाँ पे मैंने विटामिन ई कैप्सूल के डाले हैं। और इसके बाद जो जेल है जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसको अच्छी तरह से स्ट्रेनर से छान ले। अभी आपको पतला दिख रहा होगा पर धीरे धीरे ये एक घंटे के बाद बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा, बिल्कुल जेल बन जाएगा। तो अच्छी तरह से इसको छान लीजिए। ये देखिए जेल की फॉर्म में आ रहा है, इसको मिक्स कर लीजिए। तो इसके बाद अगर आपको फिर भी प्याज से स्मेल आती है तो आप इसमें टी ट्री ऑयल के सिर्फ दो ड्रॉप्स ही डालने हैं। टी ट्री ऑयल हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, डैंड्रफ को दूर करता है। देखिए हमारी जेल बनकर तैयार हो गई है। तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं बालों के रूट्स के ऊपर। बनाइएगा, यूज़ कीजिएगा और मुझे बताइएगा। Thanks for watching, take care, bye bye.